सवाल सिर्फ और सिर्फ इस टावर का नहीं है बलकि सवाल उन सपनों से जुड़ा है जो खुली आखों से देखे गए थे सवाल तो ये भी कि क्या उन बिल्डिंग पर भी हतोड़ा चलेगा जो ब्रश्टाचार की बुनियात पर आज भी तनकर खड़ी है और प्रशासन की तरफ देख मूँ चिड़ा रही है क्या उन अधिकारियों के घर पर भी हतोड़ा चलेगा क्या उनके अधिकारी भी जमीन दोस होंगे जिनकी आखों के सामने इस इमारत को खड़ा किया इस इमारत की नीव को डाला किया और उनके ही सहयोग से इस इमारत को आसमान तक पहुचाने में मदद मिली क्या उन builders के लिए भी ये सबक होगा जिनोंने कई सैकड़ों परिवारों के सपनों को हमेशा हमेशा के लिए जमीन दोस कर दिया कहते हैं न ता उम्र भी जाती है आशियाना बसाने में और उन्हें तरस भी नहीं आता बस्तिया उजारने में मगर सवाल बस्तियों का नहीं है, यहां सवाल भ्रष्टाचार और सपनों के घर के बीज उस दिवार का है, जिसकी इमारत की बुनियार विश्वास पर कभी टिका करती थी, यह सूपर टेक ट्विन टॉवर आज ही चर्चा में नहीं आया, बलकि जब से इसका निर्माण कारे शुरू हुआ, तब से ही इसकी निव में भ्रष्टाचार के सीमन्ट का जम कर इस्तमाल हुआ, इमारत का निर्माण तो तेजी से होता गया, और उतनी ही तेजी से भ्रष्टाचार की बुनियाद भी मजबूत होती चली गई, पर कहावत है ना, कि पाप का घड़ा एक ना जरूर फूटता है, और यही हो रहा है, इनको बनाने वाले इमारत के नक्षा पास कराने वाले उन लाल्चियों ने ये सोचा नहीं था कि जिस तेजी से इमारत के माले खड़े हो रहे हैं, उससे कई गुना तेजी से ये चंद सैकिनों में हमेशा हमेशा के लिए इतिहास भी बन जाएंगे, जमीन दोस हो जाएंगे, न्यूजवली इंडिया की इस खास पेशकश में हमारे पूछे जा रहे कुछ सवाद है, सवाल ये कि क्या ब्रश्टा चार की इमारत गिरने के बाद क्या ब्रश्टा चार का दी एंड हो जाएगा, जब ये नौयडा का टिन ट जाने ऐसे कितने ट्वावर्स का निर्मान कर चुके हैं, सवाल एक, जिनके सपनों की इमारत खड़ी थी, वो इमारत भी जमीन दोस होगी, जिसका जीवन इसमें लगा था, वो भी धराशाई होगा, उसका जिम्यदार कौन? सवाल नमबर दो, आम जनता ता, उम्र की खून पसीने की कमाई इस इमारत में लगी, लेकिन क्या जिन अधिकारियों की शैपर ये भष्टा चार की दिवारे खड़ी हुई, क्या उनके घर भी धराशाई होगे? सवाल नमबर तीन, क्या करप्शन की ये बिल्डिंग गिरने से, जिनकी उम्मीदे भी धराशाई होगे? संदेश जाएगा, भविश्य के लिए, लेकिन क्या ऐसी बिल्डिंग आगे भी गिरेंगे? सवाल नमबर चार, क्या उन मामलों की जाँच होगी जिसमें ब्रश्टा चार की बूँ आती है? ना जाने ऐसे कितने इमारते होंगी, जो करप्शन की जमीन पर सालों साल खड़ी हो चुकी है? सवाल कई है, लेकिन जवाब देही किस की है? ये भी एक बड़ा सवाल है